33 साल तक चली केस की सुनवाई, 10 साल पहले साबित हुए थे नाबालिग, लेकिन रिहा होने में लगे 10 साल। जानिए क्या है घटना के पीछे की कहानी। 7 सितंबर 1979 बिहार के बक्सर में मुन्ना सिंह के खिलाफ घातक हथियार रखने और हत्या के प्रयास के तहत एक मामला दर्ज हुआ। कहा जाता है कि मुन्ना सिंह उस समय नाबालिग थे, लेकिन देश की लचर कानून व्यवस्था के कारण उनका केस लगभग 33 साल तक चला। फिर भी मुन्ना सिंह केस से बरी होने की बाट देखते रहे। आखिरकार 33 साल की सुनवाई के 10 साल बाद मुन्ना सिंह को केस से न सिर्फ बरी कर दिया गया, बल्कि अदालत ने उन्हें घटना के दौरान नाबालिग होना भी माना है। इंडियन एक्सप्रेस की एक खबर के मुताबिक बक्सर में किशोर न्याय बोर्ड के सहायक अभियोजन अधिकारी AK. Pandey ने कहा कि किशोर बोर्ड ने मामले की अच्छी तरह से जांच की। क्योंकि मुन्ना सिंह के खिलाफ कोई गवाह नहीं था, इसलिए उन्हें आरोपों से बरी कर दिया गया। सिंह के वकील राकेश कुमार मिश्रा के मुताबिक उनका मुवक्किल केवल 13 वर्ष का था और घटना के समय 8वीं कक्षा का छात्र था, लेकिन 2012 तक उसे नाबालिग नहीं माना गया था। बक्सर की ACJM द्वितीय की अदालत में मुकदमे के दौरान मिश्रा ने मुन्ना सिंह से उनकी उम्र पूछी। जब उन्होंने कहा कि वो इस समय 46 वर्ष के हैं, तो ये साफ हो गया कि जब मामला दर्ज किया गया था तो वो नाबालिग थे। फिर नवंबर 2012 को मामले को बक्सर किशोर न्याय बोर्ड में स्थानांतरित कर दिया गया। मुरार पुलिस थाने के चौगाई गांव के निवासी और किसान मुन्ना सिंह का कहना है कि उन्होंने लगभग एक महीने जेल में बिताए थे। इस मामले में एक आरोपी बनने के बाद उन्होंने काफी मानसिक प्रताड़ना झेली और अदालत के चक्कर लगाए। मुन्ना सिंह के पिता समेत मामले के 5 आरोपियों की सुनवाई के दौरान मौत हो गई। बक्सर कोर्ट ने कुछ साल पहले इस मामले में 2 लोगों को दोषी करार दिया था और 2 अन्य को बरी कर दिया था। जबकि मुन्ना सिंह के वकील ने कहा कि किशोर बोर्ड के फैसले में देरी का मुख्य कारण पिछले 10 वर्षों में बोर्ड का बक्सर से पटना, आरा और फिर बक्सर में स्थानांतरित होना था। वकील के मुताबिक मामले में मुन्ना सिंह को केवल इसलिए फंसाया गया कि उसे मौके पर देखा गया था, जबकि वो केवल जिज्ञासावश वहां गए थे। आपको बता दें कि मुन्ना सिंह पर उनके पिता श्याम बिहारी सिंह सहित 9 लोगों के साथ आईपीसी की धारा 148 यानी घातक हथियार से लैस होकर दंगा करने और 307 हत्या का प्रयास के तहत मामला दर्ज किया था। 2012 में जाकर ही ये साबित हो गया था कि वो घटना के समय नाबालिग थे। अब जाकर 11 अक्टूबर 2022 को गवाहों की कमी के कारण मुन्ना सिंह को बरी कर दिया गया। तो ऐसे ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए OneIndia Hindi के साथ।